ए सटाट! चाटा लगा! जिहां, जोर का चाटा लगा सेरियल अज़ूनी में अब क्यूं लगा? इसकी भी एक वज़े है और वो वज़े है शक सच में, यार, किसी के धिमाग में शक घुश जाता है न तो फुर वो देखता नहीँ है कि वो किसको क्यों मार रहा है कैसे मार रहा है अब देखो शक ने कितना बड़ा बवाल ख़ड़ा कर दिया अब दो हमारी से टक लिए प्यार क्या हो और अब भी चलता हूँ फिर जो हाथ कभी अजुनी के लिए फिर दुआ में उठा करते थे आज देखिए उसी हाथ से राजबीर ने अपनी जान अजुनी को जोरदार ठपड़ मार दिया अपने दिल के तुकड़े को आज वो इतना तकलीफ क्यों दे रहा है हिजब की राजबीर ये अच्छे से जानता है कि अजुनी को तकलीफ देना है मतलब उसे खुद तकलीफ मिलना गुस्षा तो आता है राजबीर को बहुत और वही गुस्षे में उसने हाथ उठा दिया आगे देखते है जो कब गुस्षा उसका खतब होगा वो मेरी बात मानेगा भरोसा करेगा रही क कि अब किसीने सच ही कहा है शक करना बहुत ही बुरी बला होती है लेकिन क्या करे घर वालों ने इस शक को राजबीर के दिमाग में डाल दिया जिसका अंजाम क्या हुआ वो आप सब के सामने है शक बहुत बुरी बिमारी होती है तो वो जो शक होता है ना वो कितना भी आप कोशिश कर लो बाहर ने कभी दिमाग से बाहर जाता ही नहीं है तो वैसा ही हुआ है कुछ राजबीर को अजुनी के लिए शक हुआ है पैदा हुआ है और उसकी वज़े से वो आज उसकी अकड पूरी तरीके से निकाली गई है और राजबीर ने ही निकाली है अविनाश और अजुनी के बीच कुछ चक्कर चल रहा है ये बात ना राजबीर के दिमाग में बैट गई है पती पतनी के बीच इतना बड़ा जगड़ा देखकर घर वालों को खितना मजा आ रहा है आज बिल्कुल ऐसा ही हुआ है अजुनी को उसकी अकड जो है वो पूरी तरीके से निकल गई है और इसलिए हर्मन बहुत कुछ है आज पेचारी अजुनी ही जो कहना चाह रही है वो कह ही नहीं पा रही है और जो बात उसने कही उस पर विश्वास ही नहीं कर रहा है उसका राजबीर वो पूरी तरह गलत समझ रहा है अजुनी को उसको लगता है अजुनी और अविनाश के बीच में कुछ चल रहा है जो कि ऐसा नहीं है बट अब कैसे भरोसा दिलाए अब अभी अभी तो दोनों थोड़े बहुत करीब आने लगे थे लेकिन इस इंसिजन्ट के बाद अब फिर से दूरियां आ जाएंगी ABP News Report ABP News आपको रखे आगे